Hello everyone, I am Ankush and welcome back to the channel Umeed JEE, your one-stop solution for all JEE preparation. So आज concept of the day series में हम डिस्कस करेंगे conical pendulum. Conical pendulum एक बहुत ही इंपॉर्टेंट topic है जिसके क्वेश्चंस आपको jee mains, jee advanced और इनफैक्ट आपके स्कूल एग्जाम्स में भी देखने को मिल सकते हैं। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप फटाफट ये इंस्टाग्राम पेज है जिसको फॉलो कर लें, जिसके थ्रू आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। आ, ये आपका Telegram Channel है जिसको ज्वाइन कर लें, जहाँ पे आपको regular notes, daily practice sheets जिसमें अच्छे अच्छे सवाल आपने को दे, आपको देखने को मिलेंगे, class time table, mind maps, की नोट्स वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाएगी। फिर भी अगर कुछ बच जाता है तो आप ये website anand mani dot com website को बुकमार्क करके रख सकते हैं। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं conical pendulum. तो conical pendulum अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक पेंडुलम है जिसमें बॉब एक हॉरिजॉन्टल सर्कल कर रहा होता है, राइट। और यहाँ पे आप देखेंगे जब बॉब हॉरिजॉन्टल सर्कल कर रहा होता है तो बॉब एंड जो थ्रेड है वो पूरा सिस्टम एक कोन बनाता है, ऑलराइट। तो that is why this is conical pendulum. यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं वो एक तो length of the cone, length of the pendulum हो जाएगा, एक हो जाएगा जिस हॉरिजॉन्टल सर्कल में बॉब रिवॉल्व कर रहा है, राइट, वो रेडियस आर एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, और एक और इंपॉर्टेंट पैरामीटर है थीटा, जो जो स्ट्रिंग है वो वर्टिकल से जो एंगल बनाएगी, right, that is theta. Alright, so इसमें बेसिकली बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो कोई भी एक टाइप का क्वेश्चन हम देख लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि जो इक्वेशंस हम बनाएंगे वो इक्वेशन रिमेन्स द सेम, भले ही क्वेश्चन कुछ भी हो, राइट, जो इक्वेशंस मैं यहाँ पे बनाने जाने वाला हूँ वो सेम ही रहने वाले हैं। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पे आपको ये conical pendulum दिखाई दे रहा होगा, राइट। यहाँ पे जो क्वेश्चन, एक एग्जांपल क्वेश्चन मैंने ले लिया है, राइट। इसमें जो भी इक्वेशंस मैं बनाने वाला हूँ वही इक्वेशंस आपको और भी दूसरे किसी भी टाइप के क्वेश्चंस आ जाएं उनमें बनानी है। Alright, so what is the angle made by string with vertical. So string जो है ना, पेंडुलम की स्ट्रिंग, वो वर्टिकल से कितना एंगल बनाती है, मतलब थीटा की बात कर रहे हैं, थीटा आपको फाइंड करना है। ओके, तो यहाँ पे जो इक्वेशंस बनेगी वो मैं बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये नहीं कि आंसर क्या है, राइट, यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि इक्वेशंस क्या क्या बनानी है आपको। ऑलराइट ऑलराइट, सो यहाँ पे ऑलरेडी uh, मैंने टेंशन और एमजी लगा रखा है, राइट। टेंशन आपका एक अलोंग द स्ट्रिंग लग जाएगा और एमजी आपका वर्टिकल डायरेक्शन में है। तो टेंशन की अगर मैं कंपोनेंट कर देता हूँ तो इसका एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आएगा, that is T sine theta, alright, और इसका एक वर्टिकल कंपोनेंट आ जाएगा that is T cos theta. Alright, अब आप अगर पेंडुलम पे गौर फरमाएँ तो पेंडुलम एक सर्कुलर मोशन कर रहा है, हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन कर रहा है, जिसका सेंटर आपका यहाँ पे होगा, जिसको मैं ओ पॉइंट बोल देता हूँ। तो अगर पेंडुलम सर्कल कर पा रहा है तो जरूर उसी, उसे कोई ना कोई सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा होगा, राइट। तो यहाँ पे जो बॉब है उसको कौन सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है? तो सेंट्रिपिटल फोर्स क्या होता है? फोर्स टुवर्ड्स सेंटर। तो यहाँ पे क्या आप कोई फोर्स देख पा रहे हैं जो टुवर्ड्स सेंटर है? या T sine theta, T sine theta क्या है? यह हमेशा टुवर्ड्स सेंटर लगेगा। तो यही वो फोर्स है जो बॉब को रिक्वायर्ड सेंट्रिपिटल फोर्स दे रहा, दे पा रहा है, दे रहा है, जिसके कारण सर्कल, जिसके कारण बॉब सर्कल कर पा रहा है, राइट। तो यहाँ पे, आ, मैं इजीली लिख सकता हूँ कि T sine theta must be equal to M V square by R, alright. तो एक इक्वेशन आपकी ये बन जाएगी, फिर ये इक्वेशन नंबर वन हो गई आपकी, राइट। एक इक्वेशन और बन जाएगी कि आपका जो अगर बॉब पे फोकस करें तो बॉब का जो मोशन है ना हॉरिजॉन्टल प्लेन में, क्या वर्टिकल में कोई मोशन है उसका? क्या वर्टिकल में कोई एक्सेलरेशन है ब्लॉक का, बॉब का? नहीं, क्योंकि वर्टिकल में जो टी कॉस थीटा कंपोनेंट है टेंशन का, उसने क्या किया, वेट को बैलेंस किया हुआ है। तो यहाँ पे एक और इक्वेशन बन जाएगी, T cos theta is equal to M G. तो आपका conical pendulum का कोई भी सवाल हो, ऑलमोस्ट हर सवाल में ये दो इक्वेशंस आपकी बनने वाले हैं, ऑलराइट। तो अगर यहाँ पे आपको एंगल फाइंड करना है तो आप इक्वेशन और इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू को डिवाइड कर दें, राइट, तो टेंशन आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू को हम डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा tan theta is equal to V square upon R G. तो यहाँ से आप एंगल फाइंड कर सकते हैं, राइट। अगर मान लो आपको टेंशन फाइंड करना है, tension in the string, right, तो आप क्या करेंगे, equation one square plus equation two square, right, is equal to, so equation one का square which is T square sine square theta plus equation two का square is T square cos square theta is equal to M V square by R का होल स्क्वायर प्लस एम जी का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आप टेंशन भी फाइंड कर सकते हैं, ऑलराइट। टी स्क्वायर आप कॉमन ले लेंगे and sine square plus cos, cos square theta is one, तो यहाँ से आपको टेंशन भी मिल जाएगा V to the power four by R square plus T square. तो यहाँ से आपको टेंशन भी मिल जाएगा। तो ये एक सैंपल क्वेश्चन था जिसमें मुझे ये बताना था कि आ, जब भी कोई क्वेश्चन आएगा तो आपको इक्वेशंस क्या बनानी है। एक बार इक्वेशंस बन गई, फिर डिपेंडिंग ऑन कि क्वेश्चन में आपको क्या डेटा गिवन है और क्या आपको फाइंड करना है, आप फिर उन इक्वेशन से प्ले अराउंड करके फाइंड कर सकते हैं जो भी अननोन वैल्यू है, राइट।
तो that's it as far as conical pendulum is concern. तो अब इस पे एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं। ऑलराइट, अब ये क्वेश्चन पे आप फोकस करेंगे तो a conical pendulum of length 1 metre makes an angle 45 degree with respect to z axis and moves in a circle in the xy plane. The radius of the circle is 0.4 meter and its center is vertically below O. The speed of the pendulum in its circular path will be. तो पेंडुलम किस स्पीड से सर्कल कर रहा है, राइट, वो स्पीड आपको फाइंड करनी है। अब देखो यहाँ पे भी आपको क्वेश्चन चेंज हो गया, आपको यहाँ पे स्पीड फाइंड करना है, बट अगेन जो इक्वेशंस दो आपकी बनेगी, इक्वेशन नंबर 1 एंड इक्वेशन नंबर 2, वो यहाँ पे भी आपको बनाना होगा, राइट। तो conical pendulum में आपका क्वेश्चन बदल जाता है, बट जो स्टेप्स है, जो इक्वेशंस है, वो रिमेन्स द सेम, ऑलराइट। तो वही इक्वेशंस मैं यहाँ पे भी बना देता हूँ, राइट। यहाँ पे भी, यहाँ पे एक टेंशन लगेगा, राइट, टेंशन का एक कंपोनेंट यहाँ आ जाएगा, that is, uh, T sine theta, and vertical component will be T cos theta, right, और ये एक वेट इसका हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे भी एक इक्वेशन बन जाएगी, T sine theta must be equal to M V square by R, क्योंकि यही वो फोर्स है जो बॉब को required, required centripetal force provide कर रहे हैं, राइट। तो that is equal to M V square by R, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई। देन, uh, एक इक्वेशन हो जाएगी T cos theta, M G को बैलेंस कर रहा है, तो ये इक्वेशन नंबर 2 हो गई, ऑलराइट। तो ये दो इक्वेशंस आपकी बन जाएगी बस। अब इसके बाद आपको क्या करना है, आप, uh, इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दें और वी स्क्वायर और वी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो डिवाइड कर दें तो आपको मिल जाएगा, uh, tan theta is equal to V square upon R G, sorry V square upon R G. आपको फाइंड करना है V, so V is root of R G tan theta. अब यहाँ पे आप वैल्यूज डाल सकते हैं। देखिए आपको आर स्मॉल आर गिवन है 0.4, तो यहाँ 0.4 आ गया। जी आप यहाँ 10 ले लें, 10 गिवन है, राइट, तो 10 आ गया। And to tan theta, theta आपको गिवन है 45 degree, so tan 45 degree is 1, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका वेलोसिटी आपका निकल के आ जाएगा four root four is two, two metre per second. ये हो गया आपका क्वेश्चन और ये बी आंसर आपका करेक्ट आंसर है। तो इसी टाइप के आपको, आपको अगर क्वे-, आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, आप यहाँ पे सोल्यूशन भी चेक कर सकते हैं, ऑलराइट। तो इसी टाइप के आपको क्वेश्चंस, अ, देखने को मिलेंगे conical pendulum में। आपको कुछ भी पूछा जाए, जो इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2 वो वाला आपको बनानी है, राइट। अब उसके बाद उसको कैसे सॉल्व करना है वो डिपेंड करता है कि आपको आपके अननोन्स क्या हैं क्वेश्चन में, ऑलराइट। तो that's it as far as conical pendulum is concern. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अगर वाकई आपने कुछ सीखा है इस वीडियो से तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और उन्हें भी मौका दें कुछ सीखने का। All right, thank you, thank you for watching, bye bye.